नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं रामचंद्र रणवा आपके अपने YouTube channel agriculture by Ranwa sir पर। अगर आपने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं धान के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनके बारे में, और जो यानी कि विभिन्न एग्जामों में पहले पूछे जा चुके हैं और कुछ ऐसे क्वेश्चन भी है जो आने वाले एग्जामों में पूछे जा सकते हैं। और इसकी जो यानी कि क्वेश्चनों की जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी और उसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप प्राप्त कर सकते हो, हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, यानी कि वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर एक, अस धान की बुआई का उपयुक्त समय होता है, यानी कि अस धान है उसकी बुआई का जो उपयुक्त समय है वो क्या होता है? जनवरी, फरवरी, अप्रैल, मई, अगस्त, सितंबर और नवंबर, दिसंबर। यानी कि क्या है, अस धान की बुआई का जो उपयुक्त समय है वो क्या है? तो अगर बात करें दोस्तों, यहाँ पर क्या है, जो अस धान की बुआई है, सामान्य आपको पता है धान की अगर बात करें तो यानी कि धान के अंदर क्या है, अस, अमन और बोरो। अस धान होता है उसकी बुआई है आपको पता है कब की जाती है। अस धान की अगर बात करें दोस्तों, अस धान की बुआई है वो कब की जाती है? अप्रैल मई में की जाती है। अस धान की बुआई कब की जाती है? अप्रैल मई माह में की जाती है। वहीं बात करें अमन की, तो अमन की बुआई है वो क्या है, जून जुलाई में की जाती है, यानी कि जुलाई माह में की जाती है, जुलाई माह में की जाती है। बोरो धान की बात करें तो इसकी बुआई है वो कब की जाती है? नवंबर दिसंबर में की जाती है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, अप्रैल मई, यानी अस धान की बुआई है वो कब की जाती है? अप्रैल मई में की जाती है। उसके अलावा आपको यह ध्यान रखना है, यानी कि ये अस शब्द है जो हमारा क्या है, अस शब्द है, इस अस शब्द की उत्पत्ति है, यानी इस अस शब्द की उत्पत्ति के बारे में बात करें, अस शब्द की उत्पत्ति है वो क्या है, आंसू शब्द से हुई है। अस शब्द है वो संस्कृत भाषा के आंसू शब्द से बना है और इसका अर्थ क्या होता है, जल्दी या शीघ्र। इसका अर्थ क्या होता है, जल्दी या शीघ्र, ठीक है। तो याद रखना है, यानी अस शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के आंसू शब्द से हुई है, जिसका अर्थ क्या होता है, जल्दी या शीघ्र। तो चलिए यहाँ पर क्या है, पहला क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया है, अप्रैल और मई। वीडियो आपको दोस्तों अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अपने चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है।
धान यानी कि धान किस जलवायु का पौधा है? धान है वो कौन सी जलवायु का पौधा है? एक नंबर ऑप्शन की बात करें उष्ण व शुष्क जलवायु, बी नंबर ऑप्शन की बात करें उष्ण व नम जलवायु, सी नंबर ऑप्शन की बात करें शीतोष्ण व शुष्क जलवायु और डी नंबर ऑप्शन की बात करें तो उपोष्ण व शुष्क जलवायु का पौधा। तो यानी कि निम्न से धान की जो जलवायु होती है वो कौन सी जलवायु का पौधा है? तो दोस्तों अगर बात करें यानी कि धान है वो कैसा जलवायु का पौधा होता है? उष्ण व नम जलवायु का पौधा होता है। धान है वो कौन सी जलवायु का पौधा होता है? उष्ण व नम जलवायु का पौधा होता है। और इसे वृद्धि करने के लिए अगर बात करें तो यानी कि लगभग क्या है, 24 से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। तो यानी कि अब अपने बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर तीन, धान की खेती करने के लिए उपयुक्त पीएच मान क्या चाहिए? धान की खेती करने के लिए उपयुक्त पीएच मान क्या चाहिए? ए नंबर ऑप्शन है 3.5 से 4.0, बी नंबर ऑप्शन है 4.0 से 6.5, सी नंबर ऑप्शन है 6.5 से 8.5, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन की बात करें तो 8.5 से 9.5। तो यानी कि फटाफट कमेंट में बताइएगा इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, यानी कि इसका राइट आंसर होगा वो क्या होने वाला है। तो अगर बात करें दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका चार से लेकर 6.5, यानी कि धान की खेती करने के लिए किस प्रकार की मृदा की आवश्यकता होती है? हल्की अम्लीय मृदा की आवश्यकता होती है, ठीक है। और आपको पता है कि धान की जब अपने खेती करते हैं तो धान की खेती होती है उसके अंदर यानी कि खेत के अंदर क्या होता है, अपने क्या है पानी है वो खड़ा रहता है। और जहां पर ज्यादा नमी होती है वहां पर याद रखना कैसी भूमि होती है, यानी कई बार ये भी पूछा जाता है अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में, अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में, वर्षा वाले क्षेत्रों में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है, यानी जहां पर अधिक वर्षा होती है वहां पर किस प्रकार की मृदा होती है, या जहां पर ज्यादा नमी होती है वहां पर किस प्रकार की मृदा होती है, अम्लीय मृदा पाई जाती है, ठीक है। किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? अम्लीय मृदा। और जहां पर क्या है वर्षा कम होती है, जहां पर यानी कि शुष्कता होती है, वहां पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? क्षारीय मृदा पाई जाती है। तो यानी कि जो मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं उनको आप अच्छे तरीके से नोट कर लेना, परीक्षा में डायरेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। धान की एसआरआई विधि यानी सिरी पत्ती में बीज दर रखी जाती है। धान की जो एसआईआर विधि होती है उसमें यानी कि धान की बीज दर है वो क्या रखी जाती है? ए नंबर ऑप्शन है 12 से 15 किलोग्राम, ए नंबर ऑप्शन है 12 से 15 किलोग्राम, बी नंबर ऑप्शन है 5 से 6 किलोग्राम, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन है 60 किलोग्राम और ए नंबर ऑप्शन है 40 से 50 किलोग्राम। तो फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइए यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा, यानी कि धान की जो S I S R I विधि है उसमें धान की सीड रेट है वो क्या रखी जाती है। तो यहां पर अगर बात करें तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पांच से छह किलोग्राम। धान की जो एसआईआर विधि होती है उसमें धान की सीड रेट है वो क्या रखी जाती है? पांच से छह किलोग्राम रखी जाती है। चलिए अपने धान की जितनी भी सीड रेट होती है अलग अलग विधियों के अंदर उन सभी की बात कर लेते हैं। यानी कि धान से किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन, धान को आपको क्या है, धान पूरा जो यानी कि क्रॉप है धान की उसको पूरा आपको क्या है ऑब्जेक्टिव में बदल कर दे दिया है, ठीक है। इसमें आपको क्या है पूरी यानी कि फसल पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। प्रत्येक जितने भी प्रकार की धान की फसल से क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे मैंने इस वीडियो के अंदर आपको क्या है मिल जाएंगे, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर बात करें धान की जो अलग अलग विधियां हैं उनकी सारों की बीज दर आ गई है। अगर धान की हम क्या है सीधे खेत में बुआई करते हैं तो सीड रेट कितने रखेंगे? अस्सी से सौ किलोग्राम। कितने रखेंगे? अस्सी से सौ किलोग्राम। वहीं अगर धान की क्या करते हैं अपने रोपाई करते हैं तो यानी कि धान की सीड रेट है वो कितनी रखी जाएगी? चालीस से पचास किलोग्राम रखी जाएगी। कितनी रखी जाएगी? चालीस से पचास किलोग्राम रखी जाएगी। वहीं अगर क्या है अपने हाइब्रिड धान की बात करें तो हाइब्रिड धान की बुआई है वो यानी कि अगर करेंगे तो उसकी सीड रेट है वो कितनी रखी जाएगी? बारह से पंद्रह किलोग्राम रखी जाएगी। वहीं अगर बात करें डिबलिंग विधि से बात करें तो अस्सी से नब्बे किलोग्राम रखी जाएगी। कितनी रखी जाएगी? अस्सी से नब्बे किलोग्राम। वहीं अगर ड्रिलिंग विधि का प्रयोग करेंगे तो कितनी रखी जाएगी? साठ किलोग्राम रखी जाएगी। अगर डेपोक विधि की बात करेंगे तो डेपोक विधि में डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर रखी जाएगी। और एसआईआर विधि के अंदर हमने अभी बात की है पांच से छह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है। तो ये धान की बीज दर है वो भी आपको याद रखनी है। अलग अलग विधियों के अंदर अलग अलग धान की जो सीड रेट होती है, बीज दर होती है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन के सामने आ गया है। धान के अंदर आयरन रस्ट किस पोषक तत्वों की कमी से होता है? Iron, A number option, B number zinc, C number तांबा, डी नंबर मैग्नीज, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों, अगर मैं यहाँ आपसे आपको पूछूं कि आयरन रस्ट है जो यानी कि सामान्य खेरा रोग होता है, धान के अंदर जो खेरा रोग होता है उसका ही दूसरा नाम क्या होता है? आयरन रस्ट होता है। और ये आयरन रस्ट किसकी कमी से होता है? जिंक की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? खेरा तो आपको पता है, खेरा किसकी कमी से होता है? जिंक की कमी से होता है। और खेरा रोग है वो हर एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है, वो हर बार पूछता है, परंतु पता नहीं उसका दिमाग सटक जाए और कुछ और पूछ ले तो यानी कि आयरन रस्ट है वो किसकी कमी से होता है? जिंक की कमी से, यानी कि खेरा रोग का अन्य नाम है, ठीक है। और खेरा रोग की खोज है वो किसने की थी? खेरा रोग की खोज थी वो किसने की थी? वाई एल नेने ने। वाई एल नेने ने खेरा रोग की खोज की थी। ये जेट में पूछा गया था कि खेरा रोग की खोज किस वैज्ञानिक की, खेरा रोग की खोज है किस वैज्ञानिक ने की थी? वाई एल नेने ने की थी। चलिए भाई आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो सुपरवाइजर में पूछा गया है और कल के वीडियो में मैंने आपको कराया भी था। यानी सीता किसकी किस्म है? गेहूं, धान, मूंग और मोट। तो यानी कि सीता है वो किसकी किस्म है भाई? सीता है वो किसकी किस्म है? धान की किस्म है। सीता किसकी किस्म है? धान की किस्म है, ठीक है। ठीक है, कुछ मैं किसमें लिख लेता हूं, जैसे अगर गेहूं की बात करें तो गेहूं की किस्म है सोनालिका।
ठीक है, सोनालिका किस्म के बारे में याद रखना, ये कैसी है, सिंगल जीन वेराइटी यानी एक जीनी किस्म है। वहीं एक किस्म लिख रहा हूं मैं, कल्याण सोना। कौन सी? कल्याण सोना। और कल्याण सोना है ये गेहूं की क्या है, डबल जीन वेराइटी है, ड्यू जीनी वेराइटी है। ये क्वेश्चन क्या है, कृषि पर्यवेक्षक में पूछा जा चुका है। उन्होंने क्वेश्चन ये पूछा था निम्न में से धान की क्या है डबल जीन वेराइटी कौन सी है, तो याद रखना कौन सी है, कल्याण सोना। ठीक है, उसके अलावा अगर बात करें तो ये ध्यान रखना है आपको कि गेहूं की वेराइटी हो गई। धान की अगर बात करें तो सीता इसकी धान की वेराइटी है। ठीक है, उसके अलावा अगर बात करें पूसा वैसाखी है वो मूंग की वेराइटी है। ठीक है, और बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारी स्क्रीन के सामने। एक हेक्टेयर क्षेत्रफल में धान की क्या है अगर बुआई करते हैं और हम क्या है आठ इंटू एक पॉइंट दो पांच मीटर की क्यारी आकार रखते हैं क्यारियों का, तो कितने क्यारियों की आवश्यकता होगी? यानी कि हम क्या है क्यारियां बनाते हैं उनका साइज क्या रख रहे हैं, हमें आठ इंटू एक पॉइंट पांच मीटर रख रहे हैं इस आकार की, यानी कि कितने क्यारियों की आवश्यकता होगी। तो इस प्रकार अगर एक हेक्टेयर में कर रहे हैं तो हमें क्या है पचास क्यारियों की आवश्यकता होगी। कितनी क्यारियों की आवश्यकता होती है? पचास क्यारियों की आवश्यकता होती है। एक हेक्टेयर की अगर बात करूं दोस्तों, एक हेक्टेयर के अंदर कितने वर्ग मीटर होते हैं? एक हेक्टेयर के अंदर सौ इंटू सौ या हम कह सकते हैं दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। कितने? दस हजार वर्ग मीटर, याद रखना है। यानी एक हेक्टेयर के अंदर क्या है दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी कृषि पर्यवेक्षक के एग्जाम में पूछा गया है दो हज़ार तेरह के। दो हज़ार तेरह का एग्जाम था जो यानी एक सितंबर दो हज़ार तेरह को हुआ था, कैंसिल हो गया था। उस एग्जाम में के अंदर ये क्वेश्चन आया था कि धान में आर इंटू पी यानी पंक्ति से पंक्ति व पौधे की पौधे की दूरी रखी जाती है, कितनी रखी जाती है? ए नंबर ऑप्शन है बीस से बीस इंटू दस सेंटीमीटर, बी नंबर है पच्चीस इंटू पच्चीस सेंटीमीटर, सी नंबर है तीस इंटू पंद्रह सेंटीमीटर, डी नंबर है तीस इंटू तीस सेंटीमीटर। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बीस इंटू दस सेंटीमीटर। अगर धान की हम सामान्य बुआई करते हैं, सामान्य विधि से बुआई करते हैं तो आर इंटू पी कितने रखते हैं? बीस इंटू दस सेंटीमीटर रखते हैं। वहीं अगर आप बात करें कौन सी विधि, एस I R विधि की अगर बात करें तो उसके अंदर आर इंटू पी है वो कितनी रखी जाती है? पच्चीस इंटू पच्चीस सेंटीमीटर रखी जाती है। याद रखना है क्या कि अगर सामान्य बुआई करेंगे तो बीस इंटू दस मीटर और अगर एस I R विधि से बुआई करेंगे तो कितने रखेंगे? पच्चीस इंटू पच्चीस सेंटीमीटर। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। धान की रोपाई के सात से दस दिन बाद खेत में नील हरित शैवाल पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर देने से कितने किलोग्राम नाइट्रोजन की बचत हो जाती है? ठीक है, ए नंबर ऑप्शन है दस किलोग्राम, बी नंबर ऑप्शन है बीस किलोग्राम, सी नंबर है तीस किलोग्राम, डी नंबर है चालीस किलोग्राम। अगर क्या है हम यानी कि धान की बुआई के एक तो याद रखना, धान की बुआई के बाद में लगभग सात से दस दिन बाद में क्या करना चाहिए, नील हरित शैवाल। ये नील हरित शैवाल क्या होता है, ये धान की फसल का क्या है, जैव उर्वरक है। क्या है, जैव उर्वरक, यानी बायो फर्टिलाइजर है। ठीक है, धान की फसल में जैव उर्वरक कौन कौन से डाले जाते हैं, एक तो बीजीए डाला जाता है यानी ब्लू ग्रीन एल्गी यानी नील हरित शैवाल। इसके अलावा क्या है, एजोला। और इनका प्रयोग कब करते हैं, बुआई के लगभग सात दिन बाद में किया जाता है। कितने दिन बाद में, बुआई के सात दिन बाद में किया जाता है। ठीक है, ये जो नील हरित शैवाल होता है यानी ब्लू ग्रीन एल्गी होता है, इसे साइनोबैक्टीरिया के नाम से भी जाना जाता है। क्या, किस नाम से जाना जाता है, साइनोबैक्टीरिया के नाम से भी जाना जाता है। और याद रखना इसके बारे में क्या कि जो यानी कि साइनोबैक्टीरिया है जो नील हरित शैवाल को कहा जाता है, और ये दोनों ही जैव उर्वरक है जो धान की फसल में, ये दोनों काम क्या करते हैं, ये धान की फसल में दोनों ही क्या काम करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं यानी नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहा जाता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन कहा जाता है प्यारे दोस्तों। ठीक है, हम क्या है फटाफट जो भी है आपको कंटेंट दे रहे हैं, अच्छा आपको क्या है पढ़ने को मिलेगा, जानकारी मिलेगी। ठीक है, फटाफट चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बिल्कुल आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जो चीजें बतानी है जो परीक्षा में डायरेक्ट पूछी जाती है वो चीजें आपके साथ डिस्कस की जा रही है, न कि टाइम वेस्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, डेपोक विधि से एक हेक्टेयर में फसल लगाने हैं तो कितने वर्ग मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी। अगर क्या है डेपोक विधि से हम क्या है नर्सरी तैयार करते हैं और एक हेक्टेयर में लगानी है तो उससे हमें क्या है नर्सरी तैयार करने के लिए कितने वर्ग मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी। पच्चीस से तीस वर्ग मीटर, बी नंबर पचास वर्ग मीटर, सी नंबर सौ वर्ग मीटर, डी नंबर अढ़ाई सौ वर्ग मीटर। ठीक है, यहाँ पर आपको नर्सरी वाली चीजें भी बता दूंगा बहुत सारी। ठीक है, यानी कि आपको क्या अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर की बात कर लेते हैं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस से तीस वर्ग मीटर। क्या हो जाएगा, पच्चीस से तीस वर्ग मीटर। परंतु यहाँ पर आपको कुछ चीजें और भी याद रखनी है। क्या याद रखेंगे, आपको यहाँ पर याद रखना है एक बात कि अगर क्या है आपको मैं पूछ लूं कि गेंदा मेरीगोल्ड होता है, ठीक है, मेरीगोल्ड की अगर क्या है आपको एक हेक्टेयर में फसल लगानी है तो कितने वर्ग मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता रहेगी, तो आप कहोगे कितने वर्ग मीटर की, अढ़ाई सौ वर्ग मीटर की आवश्यकता होती है। मैं कह दूं कि मुझे तो सौंफ लगानी है, यानी सौंफ की खेती करनी है, और सौंफ की खेती कितने हेक्टेयर में करनी है, एक हेक्टेयर में, तो कितने वर्ग मीटर नर्सरी, कितने वर्ग मीटर में नर्सरी लगानी होगी। अगर सौंफ की खेती करनी है तो आपको क्या है कितने सौ वर्ग मीटर क्षेत्रफल में खेती करनी होगी। यानी सौंफ की बात करें, सौंफ की नर्सरी क्षेत्रफल की कितनी आवश्यकता होती है, सौ वर्ग मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है। चलिए भाई अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आने से पहले कुछ ऑफर आ गया है, अगर आप हमारे नोट्स परचेज करना चाहते हो तो आप हमें संपर्क कर सकते हो चौरासी चार सौ आठ ग्यारह दो सौ आठ पर। ठीक है, चलिए नोट से ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। धान की नाइट्रोजन उपयोग क्षमता होती है, यानी कि धान के अंदर जो नाइट्रोजन देते हैं अपने, उसकी यानी कि उपयोग क्षमता कितनी होती है, वो उसका कितना उपयोग करता है। तो बताइए फटाफट। पहला ऑप्शन है 15 से 20 परसेंट, बी नंबर है 20 से 25 परसेंट, सी नंबर है 30 से 40 परसेंट और डी नंबर है 40 से 50 परसेंट। तो धान की जो नाइट्रोजन उपयोग क्षमता होती है वो कितनी होती है? 30 से 40 प्रतिशत होती है। कितनी होती है? 30 से 40 प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर क्वेश्चन, ठीक है। धान की फसल पकते समय अच्छे यानी पकने तथा अच्छी बढ़वार के लिए उपयुक्त तापमान चाहिए। धान की यानी फसल को अच्छे पकने के लिए जो उपयुक्त तापमान है वो कितना चाहिए? पहला ऑप्शन है 15 से 20 डिग्री सेल्सियस, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस, 30 से 35 डिग्री सेल्सियस और 35 से 45 डिग्री सेल्सियस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 25 से 30 डिग्री सेल्सियस। और हमने क्या स्टार्टिंग के अंदर बात की थी, धान की जलवायु होती है वो कैसी जलवायु की आवश्यकता होती है? उष्ण व नम जलवायु की आवश्यकता होती है, यानी उष्ण व नम जलवायु की आवश्यकता होती है। और धान का पौधा होता है वो कौन सी जलवायु का है? ट्रॉपिकल। अपने बात करेंगे तो ट्रॉपिकल उष्ण जलवायु का पौधा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से धान की कौन सी किस्म सीधी बुआई हेतु उपयुक्त है, यानी कि उसकी नर्सरी तैयार न करके डायरेक्ट अपने बुआई कर सकते हैं, तो कौन सी किस्म होगी? ये डी है भाई, क्या है? डी। और इसका राइट आंसर भी डी हो जाएगा, यानी कि बाला किस्म। तो बाला किस्म है वो क्या है? सीधी बुआई के लिए उपयुक्त है धान की, यानी बाला किस्म है वो सीधी बुआई के लिए उपयुक्त है। चलिए भी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से धान की कौन सी किस्म, अच्छा ये आ गया ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का जादुई धान किसे कहा जाता है, यानी कि भारत का जादुई धान है वो कौन सी किस्म को कहा जाता है? ए नंबर ऑप्शन की बात करें I R eight, B number option Jaya, C number Ratna, D number Kaveri. ठीक है, अगर बात करें यहाँ पर दोस्तों I R eight है, इसे विश्व का जादुई धान कहा जाता है, इसे विश्व का जादुई धान कहा जाता है, विश्व का जादुई धान। ठीक है, जया की बात करें तो इस भारत का जादुई धान, भारत का जादुई धान कौन सी किस्म को कहा जाता है? जया को कहा जाता है। I R eight को क्या है? विश्व का जादुई धान कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। धान की प्रथम उत्परिवर्तित यानी म्यूटेंट वेराइटी कौन सी है? A number option Ratna, B number option Jaya, C number Jagannath और डी नंबर कस्तूरी। तो यानी कि धान की प्रथम उत्परिवर्तित किस्म है वो कौन सी है? जगन्नाथ है। कौन सी है? जगन्नाथ है। ठीक है, पिछली बार क्या है agriculturesupervisor में क्वेश्चन आया था, धान की, धान की प्रथम बासमती संकर किस्म कौन सी है? तो कौन सी है? पी आर एच टेन है। ये पिछली बार कृषि पर्यवेक्षक में पूछा गया था, तो अब की बार क्या है कोई नया क्वेश्चन टपक सकता है। तो धान की उत्परिवर्तित किस्म आपको याद रखनी है, कौन सी है? जगन्नाथ। जया के बारे में हमने पढ़ा था क्या, भारत की जादुई धान, और I R eight को क्या है विश्व का जादुई धान कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाइब्रिड धान के जनक कहा जाता है, यानी जो हाइब्रिड धान है उसके जनक किसे कहा जाता है? ए नंबर ऑप्शन है Gurudev Singh Khush, B number option है युआन लोंगपिंग और सी नंबर ऑप्शन है इंगो पोट्रिक्स। ठीक है, अभी देखिए अगर बात करें जो यानी कि क्या है इंगो पोट्रिक्स है, इन्हें क्या है गोल्डन राइस के जनक कहा जाता है। कौन से राइस के? गोल्डन राइस के जनक कहा जाता है। वहीं अगर बात करें हाइब्रिड, हाइब्रिड धान के किसे कहा जाता है? हाइब्रिड धान यानी युआन लोंगपिंग है, इन्हें हाइब्रिड धान के जनक कहा जाता है। गुरुदेव सिंह खुश की बात करें तो इन्हें सुपर राइस के जनक कहा जाता है, सुपर राइस। तो ये तीनों याद रखना है, Gurudev Singh Khush super rice, Yuan Longping hybrid धान और इंगो पोट्रिक्स को गोल्डन राइस के जनक कहा जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान के खेत में एजोला का प्रयोग करते हैं, बुआई से सात दिन पहले, बुआई के सात दिन बाद में, बुआई के तीस दिन पहले, बुआई के तीस दिन बाद में। तो याद रखना धान के अंदर मैंने पहले बता दिया था, हमने चर्चा कर ली थी कि धान के अंदर जो क्या है नील हरित शैवाल और जो एजोला होता है उनका प्रयोग कब किया जाता है? बुआई के सात दिन बाद में किया जाता है। और क्या होते हैं ये? जैव उर्वरक होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, यानी कि बुआई के सात दिन बाद में। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, धान की, की किस उपजाति को ट्रॉपिकल राइस भी कहा जाता है? तो यानी कि धान की तीन प्रजातियां हैं, एक है इंडिका, एक है जपोनिका और एक जवानिका। इंडी इंडिका है ये कहाँ पे उगाई जाती है? इंडिया में उगाई जाती है। इंडिका है कहाँ उगाई जाती है? इंडिया में। जेपोनिका है ये कहाँ पे उगाई जाती है? जापान में उगाई जाती है। ठीक है, जवानिका है ये कहाँ पे उगाई जाती है? इंडोनेशिया में उगाई जाती है। कहाँ पे उगाई जाती है? इंडोनेशिया में उगाई जाती है। ठीक है, अगर इंडिया की बात करें तो इसे क्या है ट्रॉपिकल राइस के नाम से जाना जाता है, इसे ट्रॉपिकल राइस भी कहते हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा अगर जवानिका की बात करें तो इसे क्या है बालू राइस भी कहा जाता है, बालू राइस। और ये धान की क्या है पुरानी प्रजाति है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इंडिका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। एक किलोग्राम शुष्क धान के उत्पादन के लिए कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है? ये क्वेश्चन ओबीसी बैंक 2009 में पूछा गया है। यानी एक किलोग्राम ड्राई राइस को प्राप्त करने के लिए कितने किलोग्राम पानी, सॉरी कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है? पहला ऑप्शन है 50 लीटर, बी नंबर ऑप्शन है 500 लीटर, सी नंबर है 5000 लीटर और डी नंबर की बात करें 7000 लीटर। तो याद रखना यानी कि इसका राइट आंसर तो क्या हो जाएगा 5000 लीटर। अगर एक किलोग्राम शुष्क धान को उत्पादन करना है तो कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है? 5000 लीटर पानी की आवश्यकता होती है। ठीक है, उसके अलावा अगर आपको याद, याद रखना है यहाँ पर कुछ बातें, अगर क्या है जल मांग की बात करें, जल मांग यानी वाटर रिक्वायरमेंट की बात करें, जल मांग की बात करें तो जल मांग होती है वो क्या है, सबसे ज्यादा किसकी होती है, जल मांग होती है वो सबसे ज्यादा गन्ना, और उसके बाद में किसका नंबर आता है, धान का आता है। वहीं अगर धान के बारे में एक क्वेश्चन और याद रखना, धान की क्या है, धान की जल उपयोग क्षमता, जल उपयोग क्षमता यानी जितना हम जल देते हैं उसका उपयोग कितना करता है, वो धान की जल उपयोग क्षमता होती है वो क्या है, सबसे कम होती है। क्या होती है, सबसे कम होती है, ये याद रखना। धान की जल उपयोग क्षमता होती है वो क्या होती है, सबसे कम होती है, यानी कि धान को जितना जल देते हैं उसमें उपयोग वो है सबसे कम करता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है किस फसल की जल उपयोग क्षमता होती है जो सर्वाधिक होती है। धान की क्या होती है, सबसे कम होती है। जल मांग होती है वो क्या है, गन्ना की सबसे ज्यादा होती है, उसके बाद में धान आता है, परंतु जल उपयोग क्षमता होती है वो सबसे कम किसकी होती है, धान की। तो कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि जल उपयोग क्षमता है वो सबसे ज्यादा किसकी होती है। चलिए लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं प्यारे दोस्तों, निम्न में से किस फसल की जल उपयोग क्षमता सबसे कम होती है। चलो ये क्वेश्चन भी आ गया यहाँ पर। तो अगर बात करें दोस्तों तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, धान हो जाएगा, यानी कि धान की जल उपयोग क्षमता होती है वो क्या होती है, सबसे कम होती है दोस्तों। तो ये आज के हमारे क्या है 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन से धान की फसल से लिए गए थे, और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अगली फसल है वो कौन सी लेकर आनी है, उस फसल के हम क्या है पूरे 20 क्वेश्चन लेके आए और 20 क्वेश्चन में कोशिश करेंगे कि आपके सारे के सारे क्वेश्चन है वो उसके कवर हो जाए। अब देखो आपके दिमाग में दो चीजें आ रही होगी कि इस वीडियो के अंदर क्या है, धान के किसी रोग, रोग के बारे में नहीं है और कीट के बारे में नहीं है। तो जितने भी यानी कि इंपॉर्टेंट कीट और रोग है सभी फसलों के, वो उसके लिए स्पेशल एक वीडियो लेके आएंगे जिसके अंदर धान के अलावा यानी कि जितनी भी फसलें हैं, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा और दलहनी फसलें हैं, पहले अनाज वाली फसलों का सभी का कीट और रोगों के बारे में चर्चा करेंगे, फिर क्या है अपने जो यानी कि दलहनी फसलें हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूले। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।